नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप। आज मैं आपको विवाह रेखा के बारे में बताऊंगा दोस्तों कि शुभ फल देने वाली विवाह रेखा कैसी होती है। कई लोगों की जानने की इच्छा रहती है कि हमारा जो वैवाहिक जीवन है कैसा रहेगा, हमारी भावनाओं को समझने वाला होगा कि, कि नहीं होगा हमारा पार्टनर, कहीं मनमुटाव तो नहीं रहेगा। कई प्रकार के मन में प्रश्न आते हैं दोस्तों। तो कई बार मेरे पास प्रश्न आए हैं कि सर इस पर आप वीडियो बनाइए। तो आज दोस्तों मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें जिससे आपको समझने में आसानी होगी। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं सबसे पहले कनिष्का उंगली के बारे में। दोस्तों ये कनिष्का उंगली है और इस पर आप देखेंगे इसके नीचे का जो स्थान होता है वह बुद्ध पर्वत है और बुद्ध पर्वत के पास ही दोस्तों विवाह रेखा होती है। तो उससे पहले हम दिखा दें आपको, ये विवाह रेखा है। विवाह रेखा इस प्रकार से होगी, एक होती है, दो होती हैं। तो विवाह रेखा दोस्तों इसी चीज़ से हम पहचान सकते हैं कि विवाह रेखा किस उम्र में आपकी शादी हो रही है, कैसा आपको पति या पत्नी मिलेगा, सब विवाह रेखा से पता लग जाता है। तो विवाह रेखा में हम बात करेंगे कि विवाह रेखा अगर इस प्रकार से है, जैसे मान के चलिए ये इस विवाह रेखा है इस प्रकार से, तो विवाह रेखा ये अगर पति के हाथ में, पुरुष के हाथ में, सॉरी पुरुष के हाथ में एक विवाह रेखा है और लेफ्ट हैंड में दो विवाह रेखा है, और लेफ्ट हैंड में दो विवाह रेखा के साथ साथ इसका विशेष ध्यान देना है आपको, कहीं से विवाह रेखा कटी ना हो। वैसे पुरुष के हाथ में एक विवाह रेखा और लेफ्ट हैंड में दो विवाह रेखा हो तो ये बहुत ही शुभ फल देने वाली होती है दोस्तों। ऐसे जातक, ऐसे लोगों के हाथों में अगर इस प्रकार से विवाह रेखा होती है तो ये बहुत ही शुभ फल देने वाली होती है। साथ में ऐसे लोगों का दाम्पत्य जीवन बहुत ही आनंदपूर्वक बीतता है दोस्तों। पुरुष के हाथ में इस प्रकार से विवाह रेखा है तो सुंदर और सुशील पत्नी मिलती है, सर्वगुण संपन्न पत्नी मिलती है, ख्याल रखने वाली पत्नी मिलती है और यहाँ तक कि एक दूसरे की भावनाओं को समझने वाली पत्नी मिलती है। यही रेखा अगर लेफ्ट हैंड में महिला के हाथ में है दो और पुरुष के हाथ में एक, तो सेम कंडीशन महिला की जो है वही जो अभी मैंने बताया पुरुष के बारे में, वही सेम चीज़ें मिलेंगी। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ यह है कि दोनों का जीवन आनंदपूर्वक व्यतीत होता है दोस्तों। बहुत ही कम ऐसी रेखा देखने को मिलती हैं। अब हम बात करेंगे इसके ऊपर कि वैवाहिक जीवन के बारे में और भी कुछ चीज़ें हैं, हम देख सकते हैं। इस प्रकार से सूर्य रेखा बनी हुई है। ये सूर्य रेखा अगर विवाह रेखा इस प्रकार से निकलती है, यहाँ से यहाँ तक पहुँचती है, तो अगर राइट हैंड, याद रखना दोस्तों, राइट हैंड पुरुष के हाथ की बात कर रहा हूँ मैं, पुरुष के हाथ में है और विवाह रेखा सूर्य रेखा तक टच हो रही है तो बहुत ही अच्छा शुभ चिन्ह है। इसका मुख्य कारण क्या है? अगर ऐसे व्यक्तियों के हाथ में चिन्ह है तो ऐसे लोगों की शादी उच्च पद पर बैठे हुए प्रतिष्ठित मान सम्मान वाले व्यक्ति से होती है। अगर पुरुष के हाथ में है तो महिला होगी, अगर महिला के हाथ में तो पुरुष मान सम्मान ऊंचा पद और प्रतिष्ठित व्यक्ति होगा। लेकिन इसका विशेष ध्यान देना दोस्तों आपको कि अगर यही चिन्ह इस रेखा को काट रहा है, सूर्य रेखा को, अगर सूर्य रेखा काट रहा है तो ये मान सम्मान शादी के बाद अपमान में बदल जाता है। तो ये मैंने आपको बताया। अब हम बात करेंगे दोस्तों इसके बारे में बताया मैंने आपको, सूर्य रेखा हो गया। सबसे अच्छी चीज़ ये है हृदय रेखा। अब हृदय रेखा इस प्रकार से जाती है गुरु पर्वत की ओर। आप देखेंगे गुरु पर्वत का जो स्थान होता है यहाँ तक रेखा पहुंचती है तो बहुत ही सुंदर है रेखा होती है, चिन्ह होता है ये। इसका मुख्य कारण बताता हूँ मैं आपको। अगर इस प्रकार से रेखा इस प्रकार से चिन्ह बन जाता है वाई सिंबल के रूप में तो ये बहुत शुभ चिन्ह है। वाई सिंबल विष्णु सिंबल के रूप में बोला जाता है इसको। तो ऐसे लोग दयावान होते हैं, भावुक होते हैं, एक दूसरे की केयर करने वाले होते हैं, एक दूसरे की भावनाओं को समझने वाले होते हैं। तो ये आपको बताया मैंने, आपका इसका विशेष ध्यान देना है दोस्तों। ये जो चिन्ह बताए हैं मैंने तो इसमें कुछ सावधानियाँ बताई मैंने, तो इसका विशेष ध्यान दें। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो में नई दी हुई जानकारी काफ़ी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो please like subscribe जरूर करें। तो मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।